बीमारियों के इलाज में होने वाले एक खर्च का बड़ा हिस्सा दवाईयों का होता है हमारी टीम की एक सदस्या ने आम तोर पर काम आने वाली कुछ दवाईयों का एक प्रिस्क्रिप्शन डॉक्टर से लिया फिर उन्होंने ये दवाईयां बाजार में एक केमिस्ट की दुकान से खरीदी, कितना हैं? 2191 और यही दवाईयां उन्होंने जेनरिक मेडेसिन्स की दुकान से भी ली दवाईयों की कीमत में जमीन आस्मान का फर्ड दिखाई दिया राजस्तान में कम कीमत में मिलने वाली इंजेनरिक दवाईयों की शुरुवात की चित्तोड के पूर्फ कलेक्टर डॉक्टर समिट शर्माने एक दूकान में अर जो जनरिक मेडिसन है उस दुकान में जब गई तो उनको कम में मिली थीन सो में मिली ये कैसे मुमकिन है ठीक इसी समय प्रतिक्षण प्रतीपल एक ट्रेजरी हमारे चारों और खट रही हैँ अर्थक्वेक किया कि सूनामी की बात करें उसमें जितने लोगों की जाने एक दिन में जाती है उससे जादा जाने प्रते दिन इस ट्रेजडी के वेसे जाती है वो क्या ट्रेजडी है? वो ट्रेजडी यह है साब कि जो दवाईयां की वास्तविक कीमत है वो तो बहुत ही कम है पर जो दवाईयां हम जब बजार से खरीद किलाते हैं तो हमें वो 5 गुना, 10 गुना, 20 गुना, कई वार तो 50 गुना से भी जादा दामों पे हम उसको खरीदे हैं जैसे हम भारत में अगर देखें कि 40 करोर से जादा लोग ऐसे हैं जो अपने लिए दो वक्त की रोटी नहीं जुटा पाते तो क्या वो दवा को खरीज सकते हैं बहुत सारे लोगों को इस वज़े से दवाई नहीं मिलते हैं डबल एचो कहता है कि सुतनता के 65 वर्ष परश्चात आज भी 65 परसेंट आफ दे इंडियन पॉपलेशन लेक्स रेगुलर एक्सेस तो इसेंशल मेडिसन्स जो में में दवाई हैं जो आवशक दवाई हैं वो उन तक नहीं पहुंच पाती रकम के वज़े से मुझे बताईए कि यह जो जेनरिक मेडिसन्स जो हम कहते हैं अब यह अग्रेजी का शॉपद है इसको हिंदी में कैसे समझाएं तो मैं अगर दॉक्टर हूँ तो मैं इसको यह कहूँ एक ग्लास दूद सुबह एक ग्लास शाम को पिया करा पर चिकत्सा के व्यवसाय में दुरभाग्य से हमारे देश में नहीं हो रहा हम यह नहीं कहते कि आप भैस का दूद लेके आई हम कहते हैं कि वो रामो की भैस का यही ब्रैंडिंग है यह जब उसकी दुकान पर जाती है वो कहता है 500 रुपे लिटर है लेना है कि नहीं लेना तो जो 30 रुपे की चीज़े वो 500 रुपे में मिलती है तो अगर मैं डाइबीडिस की दवा ले रहा हूं और अगर मैं ब्रैंडिड दवा लेता हूं तो मुझ उची कितने की पड़ेगी जैसे एक 117 रुपे में मिलती है और अगर वो है छीज हम उसके जनरिक मेडिसिन के नाम से लें तो और कितने की बिनती है उसर मात्र 1 रुपे 190 पैसे में तस गोली मिलती है और दोनों गोलियों में कोई फरक नहीं किसी किसम का क्योंकि इसकी उत्पादन लागत ही इतनी है उसका मैनिफेक्ट्रिंग, पैकेजिंग, ट्रांसपोर्ट, डिटेल मार्जिंग, जो हैं जो हमारे जाता के, उतने की ही पड़ती है कुछ कैंसर के मैं आपको अधरन दोँगा उसमें एक ही दवा, जो बल्ड कैंसर के काम में आती है बजार में सवा लाख रूपे का एक पैकेट मिलता है सवा लाख का एक पैकेट जो एक महीने चलता है और जेनरिक में? वही दवा जेनरिक में अलग-अलग कंपनी जो बनाती हैं एक 10,200 में बेशती है एक 8,800 में बेशती है और एक 6,500 में बेशती है मतलब ये आपका ये कहना है कि आपके ये प्रयास से इतने कम में राजस्थान में पबलिक को अवाम को ये दवाएं पुचा रहे हैं आप इस वक्त क्या बात है मेरा ये सवाल है कि डॉक्टर्स जो हैं वो हमारे परची पर जेनरिक नाम क्यों नहीं लिखके देते क्यों लिखते हैं वो ब्रेंडिक में यज़ जाने देंगे बार भार फिर नहीं नहीं सब जाने देंगे जब एक नया नहीं मेडिकल प्रैक्टिशनर जब प्रैक्टिस शुरू करता है तो उसके पास जो कंपनी के जो जिसके भी नाम वो रैपुटेट कंपनिया जिनके नाम आप ले सकते हैं वो सभी हमें वो उसको जो सता रुपे की है उसको दो रुपे में पांच रुपे में दे रही है, तीस रुपे की दवा दो रुपे में दे रही है, इतना ज़ादा फर्क तो कंपनी तो दे सकती है और देना चाहती है और हमें देती भी एत्ती कम दाओं वे हमें दे रही है ना यह की संभवत हो है अच्छा मैं आपको बताऊँगा कि भारत से हम लगबग 45,000 करोड रुपे की जेनरिक दवाईया प्रतिवर्श विदेशों को निर्याद करते है आपने जब यह शुरू किया तो आपको कोई रिजिस्टेंस फेस करना पड़ा राजस्थान में देखिए जो प्रयास हम कर रहे हैं यह बेसिकली धारा के विपरित बहने का एक प्रयास है काफी थ्रेट्स भी है क्योंकि इसमें माफियाज भी हैं डrug माफियाज जो उपर कम कीमत पे दवा मिल जाए और आज भी ऐसे डोक्टर सें जो अपने घर से सैंपल स्ला करके अपने जेब से पैसे निकालके मरीज का इलाज कर आते हैं यह बिलकुल सहीं तो मैं इनको अधारन भी बताता हूँ कि कैसे हमारे जो काम वाली थी उसका बच्चा था चोटा इंसिडेंटली हम को इससे में चुटी मनाने कोई बाहर गए जब हम लॉट कि आये दस बारा दिन बाद तो लक्षमी के साथ उसका चोटा जो बेटा था राजू वो भी उसके सा हो गया था उल्टी दस की बिमारी के लिए जब दवा लेने गई तो कैमिस ने उसको कहा कि इसके तो चार्सो रुपे लगेंगे तो उसने का साब मैंने खूब मांगा मेरे पास चार्सो रुपे मुझे नहीं थे और मेरा बच्चा रात को ही उसको दस दातरे वो खतम हो गय और सबसे बात किसे आसानी से बदला जा सकता है हमें सब को एक समनवेत एक संगठित प्रयास करने की जरूत है यह तो कुछ भी नहीं है कोई नई फैक्टरी खोली नहीं कोई नई दवा नहीं बना नहीं यह सब जो गलत चल रहा है इसको रोकना ही तो है तो दोस्तों डॉक जे सरकार जेनरिक मेडिसिन्स की दुकाने खोले जैसे राजिस्थान सरकार ने किया है और जिसके लिए हम उन्हें सलाम करते हैं एक बात और अगर आप एक एंजियो हैं और आप जेनरिक मेडिसिन्स की दुकान खोलना चाते हैं तो डिपार्टमेंट आफ केमिकल्स एन फर और हमारी दुआ यह है कि जो काम आपने राजस्थान में शुरू किया है वो हर राज्य में फेले देश के कोने-कोने में फेले बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने का डाक्टर समिक थाक्टर समिक